aaj tak radio सुनता है सारा जहाँ।
हेलो गुड मॉर्निंग 17 जुलाई की सुबह है, दिन है सोमवार। मेरा नाम ख़ुशबू कुमार है और आप सुन रहे हैं aaj ka din podcast. बेंगलुरु में आज विपक्षी एकता की बड़ी बैठक होने जा रही है। गठबंधन के किस ब्लूप्रिंट पर एकमत हो सकती हैं सभी पार्टियाँ? शुरुआत सबसे पहले आज इसी खबर से करेंगे। फिर बात होगी मानसून सत्र में पेश होने वाले नेशनल रिसर्च फ़ाउंडेशन बिल की। पचास हज़ार करोड़ का बजट होगा तो किस तरह के रिसर्च में खर्च होंगे ये पैसे और विपक्ष को इससे क्या परेशानी है समझेंगे। और आखिर में समझेंगे भारत और यूएई के बीच हुए ग्राउंड ब्रेकिंग डील को, जिसे एक्सपर्ट मील का पत्थर बता रहे हैं। लेकिन पहले 60 सेकेंड्स हेडलाइंस का वक्त है, सुनिए सूरज कुमार से।
शुक्रिया खुशबू। विपक्षी एकता की दूसरी बैठक आज बेंगलुरु में बीजेपी के खिलाफ 26 पार्टियाँ बनाएँगी रणनीति। केदारनाथ मंदिर में मोबाइल फ़ोन ले जाने पर बैन, श्रद्धालुओं को सभ्य कपड़े पहनकर आने को कहा गया। सुप्रीम कोर्ट में बिल्किस बानो रेप केस पर आज सुनवाई, ग्यारह दोषियों की रिहाई के खिलाफ केंद्र गुजरात सरकार को नोटिस। केंद्र सरकार के अध्यादेश पर आज सुप्रीम कोर्ट में होगी सुनवाई, पिछली सुनवाई में केंद्र को दिया गया था नोटिस। धीरे धीरे कम हो रहा यमुना का जलस्तर, आज 205.45 मीटर किया गया दर्ज। पूर्व मंत्री आशुतोष टंडन की तबीयत खराब, मेदांता के आईसीयू में किए गए शिफ्ट। और स्पेन के अल्कारेज बने विंबलडन के नए चैंपियन, वर्ल्ड के नंबर एक खिलाड़ी जोकोविच को हराया।
साल 2004 में विपक्ष को एक सफल नेतृत्व प्रदान कर चुकी सोनिया गांधी 2024 से पहले फिर से इस मुहिम में दिखाई पड़ रही हैं। पिछली बार 23 जून को जब पटना में विपक्षी दलों की बैठक हुई थी, तब उसकी कमान बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के हाथों में थी। आज जब बेंगलुरु में विपक्षी दल बैठने वाले हैं, तब इसकी ज़िम्मेदारी कांग्रेस नेता सोनिया गांधी के हाथों में है। शायद इसलिए भी कांग्रेस इसे सफल बनाने के लिए बढ़ चढ़ कर कोशिश कर रही है। पटना में जो बैठक हुई थी, उसमें आम आदमी पार्टी दिल्ली ऑर्डिनेंस के मुद्दे पर नाराज़गी के साथ बिना प्रेस कॉन्फ्रेंस में हिस्सा लिए वापस चली गई थी। उसे इस बार की मीटिंग से पहले ही कांग्रेस की ओर से भरोसा दे दिया गया है कि वो इस मुद्दे पर आम आदमी पार्टी के साथ है। इसके अलावा और भी ऐसे क्षेत्रीय दल इस मीटिंग का हिस्सा होंगे जो पटना में मौजूद नहीं थे। इसका मतलब है कि विपक्षी कुनबा बड़ा हो रहा है, लेकिन इससे ये भी साबित नहीं होता कि ये मज़बूत भी हो रहा है, क्योंकि इस गुट की बड़ी पार्टी एनसीपी हाल ही में टूटी है और उधर बीजेपी भी नई पार्टियों को और छटक कर अलग हो चुकी अपने पुराने साथियों को वापस से अपने छाते के नीचे लाने की कोशिश में लगी हुई है। तो खैर, आज बेंगलुरु की बैठक में कौन सी पार्टियाँ पहुँच रही हैं, ये जानने के लिए हमने बात की aaj tak radio रिपोर्टर मौसमी सिंह से।
बेंगलुरु में होने वाली ये बैठक बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है क्योंकि जाहिर तौर पे ये कांग्रेस की मेजबानी में विपक्ष की मेगा बैठकों में दूसरी बैठक है और कांग्रेस ने लगभग 24 विपक्षी दलों को न्योता दिया है। पहले आपको बता दें कि लगभग 16 विपक्षी दल पटना में उन्होंने हिस्सा लिया था ऐसी बैठक में जहाँ पे नीतीश कुमार मेजबानी कर रहे थे और इस बारी जो है कांग्रेस पार्टी जो है मेजबानी कर रही है। जाहिर तौर पे तो कांग्रेस की तरफ से कोशिश है कि एक ज्यादा लोगों को इनवाइट किया जाए और बताया जा रहा है कि तमाम विपक्षी दल इसमें हिस्सा लेंगे, जिनमें क्षेत्रीय दलों का एडिशन हुआ है, चाहे वो आईयूएमएल हो या केरला की जो क्षेत्रीय क्षत्रप है उनको बुलाया गया है। और कोशिश ये है कि जो मुख्य विरोधी दल हैं उनके साथ-साथ इन लोग को जो है जोड़ा जाए और एक ब्लूप्रिंट तैयार किया जाए। और राज्य के बड़े दल हैं उनके साथ जो छोटे दल हैं उनको न्योता देने का आइडिया ये है कि ज्यादा से ज्यादा जो विपक्ष की एकजुटता है वो ठोस किसी नतीजे पर पहुँचे और 2024 की लड़ाई में ये पूरी मुहिम जो है वो और मजबूत हो।
मौसमी पटना की मीटिंग के बाद ये कहा गया था कि जो अगली बैठक होगी उसका एजेंडा गठबंधन का फॉर्मेट तैयार करना ही होगा, तो क्या ब्लूप्रिंट तैयार है?
देखिए, अगर बैठक को आप देखें तो बैठक में तीन सूत्री एजेंडा होगा। एक तो कि आप किस तरह से इस पूरे अम्ब्रेला को साथ लाएँगे, क्या इसका ब्लूप्रिंट होगा। दूसरा कि अगर ब्लूप्रिंट तैयार होता है तो दूसरा एजेंडा होगा कि इसको कैसे एग्जीक्यूट करना है, ग्राउंड पर एजिटेशन क्या होगा, क्या कोई बड़ी रैली होगी, अलग-अलग स्टेट्स को बांटा जाएगा, कैसे ग्राउंड पर विपक्ष एकजुट नजर आएगा, क्योंकि इसमें मैनिफेस्टो हो जाता है या फिर कॉमन मिनिमम प्रोग्राम एक हो जाता है। तो इन मुद्दों पर चर्चा होगी। और जाहिर तौर पे अगर आप देखें कि तीसरी बड़ी बात जो है वो सीट शेयरिंग को लेकर है, जो बताया जा रहा है कि स्टेट वाइज कमिटीज बनेंगी, कोई एक बड़ी मेगा सेंट्रलाइज्ड कमेटी नहीं बनेगी, क्योंकि हर राज्य की अपनी अपनी परेशानियाँ हैं, हर राज्य के अपने अपने पेच हैं। तो किस तरह से सीट शेयरिंग को लेके मन मुटाव दूर होगा और रस्साकशी नहीं होगी, ये सबसे बड़ा बड़ी फास्ट जो है वो बनी हुई है और जाहिर तौर पे इस पर भी चर्चा होगी।
जी, और मौसमी, एक आखिरी सवाल भाजपा को लेकर है मेरा। वो भी अपने गठबंधन की शक्ति को और बढ़ाने की कोशिश में है, छोटे-छोटे दलों को भी साथ लाने के जो प्रयास है वो चल रहे हैं, तो क्या बीजेपी के माथे पर भी बल पड़ने लगे हैं?
देखिए, कहीं ना कहीं जो बैठक हुई विपक्ष की उससे बीजेपी ने हल्के में नहीं लिया है और लगातार बीजेपी जो गठबंधन की राजनीति है उस पे अब सक्रिय नजर आ रही है, अलग-अलग तरह से साधने में लगी है। लगातार राहुल गांधी कह रहे हैं कि बीआरएस जो है बीजेपी की रिश्तेदार पार्टी है।
यहाँ पे आप देखें कि बीआरएस ने महाराष्ट्र में एक बड़ा काफिला उन सीएम का, केसीआर का निकला, तो अपनी मंशा ज़ाहिर कर रहे हैं। ऐसे बाकी दल हैं, चाहे अकालियों से संपर्क साधना हो बीजेपी द्वारा या बाकी छोटे दल उपेंद्र कुशवाहा से बात करना हो, इस तरह की चिराग पासवान को लेके चर्चा जोरों पर है। तो ज़ाहिर तौर पे एक तरफ़ बीजेपी भी नज़र बनाए रखी है और दूसरी तरफ़ विपक्ष की नज़रें भी एनडीए पर है कि, कि किसका वज़न ज़्यादा भारी हो जाता है। बीजेपी जिस तरह से 2019 में उसने जीत हासिल की, ज़ाहिर तौर पे अगर आ, कुछ और दल उसके साथ जुड़ते हैं तो वोट शेयर में बड़ा फासला, वोट शेयर में जो फासला होगा वो सीट शेयरिंग में बड़ा फासला पैदा कर सकता है। तो ये इस पर भी चर्चा विपक्ष की बैठक में हो सकती है कि एनडीए के कौन सहयोगी हैं, कौन नहीं है, और एनडीए किसको साध रही है, क्या बीएसपी डार्क हॉर्स है, इस तरह के दल जिन्होंने अपने पत्ते नहीं खोले हैं वो क्या करेंगे। ये सब चीजों के मायने बढ़ जाते हैं क्योंकि एनडीए हरकत में आई है।
भाजपा का ये भी कहना है कि अब कांग्रेस ना तो 2004 वाली कांग्रेस है और ना भाजपा 2004 वाली भाजपा। इसका मतलब कि सोनिया गांधी के मैदान में उतरने के बावजूद भाजपा की सेहत पर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। हमारे साथ थी मौसमी सिंह। बहुत बहुत शुक्रिया मौसमी आपका। देश की संसद का मानसून सत्र इसी महीने 20 तारीख से शुरू होगा। सत्र में डेटा प्रोटेक्शन, जन विश्वास, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी जैसे काफ़ी अहम बिल पेश होने वाले हैं। इन्हीं में से एक है नेशनल रिसर्च फ़ाउंडेशन बिल। मानसून सत्र में अगर इस बिल को मंजूरी मिल जाती है तो नेशनल रिसर्च फ़ाउंडेशन की स्थापना की जाएगी, जो साइंस के क्षेत्र में होने वाली रिसर्चर्स के लिए एक एपेक्स बॉडी की तरह काम करेगी। बिल की सबसे खास बात है कि साइंटिफिक रिसर्च को सिर्फ़ संगठन बनाकर नहीं, बल्कि एक अच्छी खासी राशि देकर बूस्ट करने का प्लान है। नेशनल रिसर्च फ़ाउंडेशन बिल के तहत अगले पाँच सालों के लिए इस संगठन को पचास हज़ार करोड़ का बजट एलोकेट किया जाएगा। इस बिल के बारे में विस्तार से समझने के लिए हमने बातचीत की एजुकेशनिस्ट नवनीत शर्मा से।
देखिए, तमाम अन्य बिलों की तरह ये एक नया राष्ट्रीय शोध संगठन के नाम से, नेशनल रिसर्च फ़ाउंडेशन के नाम से एक प्रस्तावित किया गया है बिल, जो ये देखेगा कि हिंदुस्तान में जितने शोध होते हैं उन पर खर्च कैसे बढ़ाया जा सके और उनको एक जगह एकत्रित करके दिशा निर्देशित किया जा सके। कुछ संस्थाएँ पहले थी जैसे science and energy research board SERB, पर अब ये जो नेशनल रिसर्च फ़ाउंडेशन बनाने के लिए बिल लाया जा रहा है, इसके अंतर्गत इस सर्ब को समाहित कर लिया जाएगा और हिंदुस्तान में जितनी भी विज्ञान, तकनीक या अन्य विषयों में तमाम जो शोध होते हैं उन पर वित्तीय आवंटन के लिए और अधिक आवंटन हो, इसके लिए ये एक प्रस्तावित बिल है जो मानसून सत्र में लाए जाने की अपेक्षा है।
नवनीत जी, इस बिल में बताया जा रहा है कि पचास हज़ार करोड़ के बजट में छत्तीस हज़ार करोड़ रुपए प्राइवेट सेक्टर से फंड होंगे और इससे कहीं ना कहीं एक एनआरएफ की जो ऑटोनॉमी है उस पर ख़तरा है। तो ऐसे में क्या इसे प्राइवेट सेक्टर के दखल की तरह देखा जाएगा या रिसर्चर्स पर किसी तरह का प्राइवेट दबाव रहेगा?
देखिए, वैसे तो इस बिल को अगर आप आशंका की दृष्टि से न भी देखें तो भी एक सशंका उत्पन्न करता है, क्योंकि पचास हजार करोड़ रुपए जिसके आवंटन की बात की जा रही है, उसमें से छत्तीस हजार करोड़ रुपए कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत, अर्थात निजी कंपनियाँ जो अपने परोपकार या अपनी नैतिक ज़िम्मेदारी के तहत इसमें वो पैसा देंगी, ऐसा कहा जा रहा है कि छत्तीस हजार करोड़ रुपए इन निजी कंपनियों से उगाहे जाएँगे, बाकी चौदह हजार करोड़ रुपए भारत सरकार देगी। देखिए, स्वायत्तता का सवाल तो रहेगा ही। जो भी आपको शोध करने के लिए पैसे देगा वो आपसे किस तरह का शोध करवाना चाहता है वो तो उस बात पर निर्भर करेगा कि ये निजी कंपनियाँ अगर भागीदारी कर रही हैं तो आप किसी पूंजीवादी से इस बात से शोध कराने की अपेक्षा तो नहीं ही कर सकते कि पूंजीवाद को समाप्त कैसे किया जाए। तो गरीबी उन्मूलन के लिए किस तरह के शोध किए जा सकते हैं, इस तरह के शोधों पर कितना काम होगा, या मजदूर संगठन को लेकर और कैसे काम किए जा सकते हैं, ये तमाम शोध तो आप उम्मीद नहीं करते हैं कि एक पूंजीवादी व्यवस्था इनके लिए निवेश करेगी। तो स्वायत्तता का सवाल तो रहेगा ही कि किस तरह के शोध किए जाने, पर ये ज्यादातर शोध जो हैं विज्ञान एवं तकनीक के संबंध में होंगे, पेटेंट के मामले होंगे, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के मामले होंगे, तो ये तमाम और वैधानिक सवाल हो सकते हैं।
जी, और इस बिल का फ़ायदा किसे मिलेगा, किसे इसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है?
भारत में जो शोध के लिए पैसा आवंटित होता है उसे ज्यादातर बड़े संगठन जैसे आईआईटीज और आईआईएम्स झटक लेते हैं, और जो राज्य स्तर के विश्वविद्यालय हैं वहाँ तक तो ये पैसा बहुत कम मात्रा में पहुँचता है। तो क्या और नए पॉकेट बरोज बनेंगे या कुछ और संस्थाएँ जो हैं वो और, और बेहतर हो जाएँगे और एक और नई खाई बनेगी, या ऐसा होगा कि राज्य के विश्वविद्यालयों तक ये रकम पहुँच पाएगी? राज्य स्तरीय विश्वविद्यालयों में शोध करने की कितनी सुविधा हम इससे बना पाएँगे और कितना शोध निजी कंपनियाँ राज्य स्तर के विश्वविद्यालयों से कराने के लिए इच्छुक हो पाएँगी। कि ये जो नेशनल रिसर्च फ़ाउंडेशन है, इसके प्रारूप में कहीं लिखा गया है कि उन शोधों को बढ़ावा दिया जाएगा जिनकी राष्ट्रीय प्राथमिकताएँ होंगी। राष्ट्रीय प्राथमिकताएँ कौन तय करेगा? क्या राष्ट्रीय प्राथमिकताएँ तय करने का अधिकार एक सरकार के पास होगा? किसी भी शोध को क्या इसलिए कहकर बंद किया जा सकता है कि इसके लिए राष्ट्रीय प्राथमिकता नहीं है? तो समाज विज्ञान पर होने वाले शोधों में तो बहुत सारे सवाल ऐसे हो सकते हैं जिनको आप कह सकते हैं कि ये राष्ट्रीय प्राथमिकता के सवाल नहीं है। और ये हमेशा तय करने वाले पर निर्भर रहेगा कि वो किस सवाल को राष्ट्रीय और प्राथमिकता वाला समझता है।
बहुत बहुत शुक्रिया नवनीत। बीते शनिवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संयुक्त अरब अमीरात के एक दिवसीय दौरे पर थे। 2014 में प्रधानमंत्री बनने के बाद से ये उनका पांचवा यूएई दौरा था। उन्होंने यूएई के राष्ट्रपति मोहम्मद बिन जायद अल नहयान के साथ कई डील्स किए, लेकिन इस मुलाकात की सबसे खास बात लोकल करेंसी में व्यापार करने की सहमति रही, यानी भारत और यूएई रुपया और दिरहम में लेन देन करेंगे। डॉलर को इस इक्वेशन से बाहर कर दिया गया। साथ ही साथ यूएई के इंस्टेंट पेमेंट प्लेटफॉर्म को यूपीआई से भी लिंक करने की मंजूरी मिल गई है। वर्तमान में भारत और यूएई के बीच लगभग चौरासी अरब डॉलर का व्यापार होता है, जो कि पिछले एक साल में ही 19 फ़ीसदी बढ़ा है। मिडिल ईस्ट का ये देश अब भारत में चौथा सबसे बड़ा निवेशक है। यहाँ इसका निवेश तीन अरब डॉलर से भी ज़्यादा है। 2020-21 में इसका निवेश एक अरब डॉलर था, तब ये भारत का सातवां सबसे बड़ा निवेशक था। सिर्फ़ एक ही साल में इसने तीन पायदान की छलांग लगाई है। 2030 तक इसे 100 अरब डॉलर तक पहुँचने की बात कही जा रही है। ऐसे में लोकल करेंसी में व्यापारिक लेन देन का फैसला दोनों देशों के लिए कितना अहम बन जाता है, इसे समझने के लिए हमने बात की सीनियर इकोनॉमिस्ट शरद कोहली से।
देखिए, भारत और यूएई का जो ट्रेड है वो कुल मिला के पचासी बिलियन डॉलर का है, जिसमें से हम करीब इक्यावन से बावन बिलियन डॉलर का इंपोर्ट करते हैं, जिसमें ज़्यादातर ऑयल है, और करीब चौंतीस बिलियन डॉलर का हम एक्सपोर्ट करते हैं। इसमें दो तीन चीज़ें समझने वाली है। पहली चीज़ समझने वाली ये है कि यूएई की जो करेंसी है दिरहम, वो यूएस डॉलर के साथ पेग्ड है। पेग्ड का अर्थ होता है कि कितना भी रेट हो जाए डॉलर का, वो करेंसी का रेट वही रहेगा, यानी कि उसकी करेंसी फ्लक्चुएशन यूएस डॉलर के हिसाब से चलती है। एक डॉलर में तीन दशमलव छह सात दिरहम आते हैं। अब इससे फायदा क्या होगा कि इससे <clears throat> Bharat का जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है उसके ऊपर जो प्रेशर रहता है वो कम रहेगा। तो भारत को अगर इसको कामयाब बनाना है तो भारत को एक्सपोर्ट अपना बढ़ाना पड़ेगा। अगर भारत अपना एक्सपोर्ट बढ़ा देता है, और अभी भारत यूएई को कुछ प्रेशर स्टोन्स, केमिकल्स, टेक्सटाइल, कुछ वेजिटेबल्स, ये सब भारत एक्सपोर्ट करता है, और यूएई से जो इंपोर्ट किया जाता है वो ज्यादातर उसमें ऑयल है। प्रधानमंत्री मोदी जी ने लक्ष्य रखा है कि हमें जी ट्वेंटी समिट से पहले ही इस चौरासी पचासी बिलियन डॉलर के बायलेटरल ट्रेड को 100 बिलियन डॉलर कर देना है। और ये टारगेट अचीव हो सकता है अगर हम उनको एक्सपोर्ट ज़्यादा करें, क्योंकि दो तरीके से हम जानते हैं कि बायलेटरल ट्रेड बढ़ता है, या तो इम्पोर्ट ज़्यादा हो जाए या एक्सपोर्ट ज़्यादा हो जाए। तो बेहतर हमारे लिए रहेगा अगर रुपी और दिरहम की डीलिंग को कामयाब बनाना है तो उसके लिए हमें एक्सपोर्ट को बढ़ाना चाहिए, क्योंकि अगर इम्पोर्ट बढ़ता है तो फिर जो रशिया के साथ हाल हुआ था वही हाल हो जाएगा, वहाँ पर वॉस्ट्रो अकाउंट नाकामयाब रह जाएगा।
जी, और आपने रूस की बात की तो वो कौन कौन से देश हैं जिनके साथ इस तरह के डील हैं और लोकल करेंसी में व्यापार करने से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर रुपए की जो एक्सेप्टेंस है वो कितनी बढ़ जाती है?
कुछ हद तक फर्क है, ये बात सच है कि जैसे जैसे हम रुपी और वहाँ की लोकल करेंसी में डील करेंगे, हमारा रुपया जो है उसकी अंतर्राष्ट्रीय स्वीकारता बढ़ेगी। पर इसमें एक फ़र्क समझने वाला है टेक्निकल और aaj tak radio के जो श्रोता हैं, मैं उनको ये बात समझाना चाहूँगा, बताना चाहूँगा कि सैद्धांतिक रूप से इसको इसको हमें समझने ज़रूरी है कि जब हम वन ऑन वन करेंसी में डील करते हैं, जब हम जैसे दिरहम और रुपी की बात हो रही है, तो अंतर्राष्ट्रीय करेंसी का अर्थ होता है कि आपका रुपया बहुत जगह चले, जैसे डॉलर है, डॉलर आज 90 परसेंट फॉरेन एक्सचेंज जो ट्रांजैक्शंस होते हैं वो यूएस डॉलर में होते हैं, 60 परसेंट रिजर्व जो देशों ने रखे हुए हैं वो यूएस डॉलर में रखे हुए हैं, तो इसलिए उसकी स्वीकार्यता बहुत ज़्यादा है। हाँ, ये सच है, जैसे जैसे ज़्यादा से ज़्यादा देश हमसे रुपए में एक्सेप्टेंस करते जाएंगे, रुपए की स्वीकारता बढ़ेगी, तो उन लोगों को आपस में भी जब वो ट्रेड करेंगे तो वहां पर वो रुपये ऑफर कर सकते हैं, क्योंकि भारत के साथ उनका पहले से अरेंजमेंट है। ये सच है। तो और देश है जिसमें श्रीलंका है, बांग्लादेश है, कुछ साउथ ईस्ट एशिया के देश हैं जिनके साथ हम रुपए में ट्रेड करते हैं, तो आहिस्ता आहिस्ता इसकी एक्सेप्टेंस बढ़ रही है। और जी हाँ, बिल्कुल ठीक है, जितनी जितने ज़्यादा देशों की लिस्ट में रुपया जुड़ेगा उतना ज़्यादा रुपए की स्वीकारता बढ़ेगी। और ये जो वॉस्ट्रो अकाउंट की मैंने समस्या बताई, ये समस्या भी धीरे धीरे हम ओवरकम कर लेंगे अगर ये अंतर्राष्ट्रीय होता जाता है और इसमें देशों की लिस्ट में नए नए देश जुड़ते जाते हैं। तो मुझे लग रहा है अगर ये अंतर्राष्ट्रीय स्वीकारता बढ़ेगी, देशों की लिस्ट लंबी होगी, तो रुपए को ये सोचने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि हम कहाँ इस्तेमाल करें। और जैसे जैसे देश जुड़ेंगे रुपया इंटरनेशनल होता जाएगा। पर अभी ये मुझे एक लंबी सड़क नजर आती है, इसमें थोड़ा वक्त लगेगा।
एक्सपर्ट ये भी मानते हैं कि यूएई सऊदी अरब के तर्ज पर सर्कुलर इकोनॉमिक पॉलिसी पर काम कर रहा है। वो अपनी अर्थव्यवस्था की निर्भरता तेल से हटाना चाहते हैं, इसीलिए दूसरे देशों में निवेश कर रहे हैं और भारत इसके लिए एक मुफीद देश है।
तो अब बढ़ते हैं हमारे आज के अखबार सेगमेंट की तरफ़। मेरे साथ सूरज कुमार मौजूद हैं। सुबह सुबह देश दुनिया के कई सारे अखबार पढ़कर। Good morning Suraj.
Good morning Khushboo. The Indian Express अखबार और उसकी एक एक्सक्लूसिव खबर। भारत और फ्रांस के बीच जो अभी नेगोशिएशन हुआ, उसका नया ड्राफ्ट ऑफिशियल वेबसाइट पर लोड किया गया है। हम्म राफेल जेट ठीक है, डन है। 26 राफेल जेट आपने खरीदे। इसके अलावा दो डील और साइन होनी थी। एक था स्कॉर्पियन सबमरीन और दूसरा था कॉम्बैट जेट इंजन डील। इन दोनों का मैन्युफैक्चरिंग भारत में होना था। पहले जो ड्राफ्ट ऑफिशियल वेबसाइट पर पब्लिश हुआ खुशबू, उस पर लिखा कि ऑल डील्स आर डन, सब कुछ हो गया, मेक इन इंडिया को बूस्ट मिलेगा। उसके बाद सेकेंड ड्राफ्ट पब्लिश होता है और उसमें स्कॉर्पियन सबमरीन और कॉम्बैट जेट इंजन ये दोनों गायब है। सिर्फ है क्या तो राफेल। इंडियन एक्सप्रेस को सोर्सेस बता रहे हैं कि ये बाई मिस्टेक चिपक गया है, लग गया है ड्राफ्ट, तो बस हो गया, गलती उलती माफ कीजिए। एक गलती लेके पहुँच गए हैं बीजेपी के पास ओम प्रकाश राजभर। इनकी पार्टी है सुहेल देव भारतीय समाज पार्टी। छह सीट जीते हैं 2022 के इलेक्शन में, विधानसभा चुनाव उत्तर प्रदेश। अखिलेश यादव के साथ गठबंधन में थे, इससे पहले बीजेपी के साथ थे, उन्हीं से तोड़ के समाजवादी पार्टी में गए। फिर बोले कि नहीं भैया हमको रास वास नहीं आ रहा है समाजवादी पार्टी के साथ, चलो बीजेपी में। और एक क्षमा याचिका कल और लगी है, खुद को एनसीपी प्रेसिडेंट बता रहे अजीत पवार की अपने चाचा शरद पवार से बिना बताए पहुँच गए वाईवी चौहान सेंटर शरद पवार से आशीर्वाद लेने। हम्म इनके अलावा जो नौ एनसीपी मिनिस्टर्स बने हैं उनको भी लेके पहुँचे कि आशीर्वाद ले लेते हैं चाचा जी का। चाचा जी से मिले, प्रफुल्ल पटेल ने कहा देखिए सर, अब जो हो गया सो हो गया, मिट्टी पाओ, जो हो रहा है वो शांति तरीके से हो जाए, बेहतर ढंग से हो जाए, इसमें हमारा भी भला आपका भी भला। ऐसा सॉल्यूशन निकालिए साहब, पार्टी बनी रहे, आपकी भी इज्जत रहे, हमारी भी इज्जत रहे। लेकिन रिप्लाई मिला क्या शरद पवार की तरफ से? द एशियन एज लिख रहा है कोई रिप्लाई नहीं मिला। लेकिन एक रिप्लाई जिसका आम आदमी पार्टी इंतजार कर रही थी वो मिल गया है कांग्रेस की तरफ से। बोले हैं कि हम अध्यादेश में आपके साथ हैं, उसके खिलाफ हम बिल्कुल वोट करेंगे पार्लियामेंट में। आप देखिए, विपक्ष की बैठक से पहले ही ये बड़ा रणनीतिक फैसला हो गया है, क्योंकि इसी मुद्दे पर आम आदमी पार्टी जिद पे अड़ी हुई थी कि भाई पहले इसको क्लियर करो, उसके बाद बैठकी बैठकी तो होती रहेगी। कांग्रेस ने कहा ठीक है चलो क्लियर है, अब बैठकी करो। तो आज होने वाली है बैठकी बेंगलुरु में। 26 विपक्षी दलों के शामिल होने की संभावना है। आज का दिन में इस पे विस्तार पूर्वक चर्चा हुई है, आप जाके सुन सकते हैं।
और महाराष्ट्र से जुड़ी खबर मैं टाइम्स ऑफ़ इंडिया अखबार पर पढ़ रही हूँ। मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने बीएमसी के दो सौ तिहत्तर करोड़ के स्ट्रीट फर्नीचर घोटाले की जाँच के आदेश दिए हैं। इसके लिए एक बाकायदा कमेटी भी बनाई जाएगी जो सारे एलिगेशंस हैं उसकी जाँच करे। तो शिंदे ने ये कदम तब उठाया है जब फॉर्मर मिनिस्टर और शिवसेना यूबीटी लीडर आदित्य ठाकरे ने म्यूनिसिपल कमिश्नर हैं इकबाल चहल, उनको, उनके सामने कई सारे सवाल पूछे कि उन्होंने इस मामले में एक जुलाई को लेटर भेजा था, लेकिन अब तक उस बारे में जवाब क्यों नहीं दिया गया है।
खुशबू, एक ना अच्छी खबर आपको बता रहे हैं। केंद्र सरकार अस्सी रुपए किलो टमाटर बेच रही है। National agriculture corporation marketing federation of India, ये दिल्ली में स्थित है। आप यहाँ पे जाइए, अस्सी रुपए किलो टमाटर खरीद के आइए। तस्वीर में ना लाइन लगे हैं, बतेरे लोग खड़े हैं कि भैया हमको अस्सी रुपए टमाटर तो क्योंकि मिल तो रहा है दो सौ रुपये किलो, एक सौ बीस रुपये सस्ता है, तो इसलिए लाइन वाइन में लग के टमाटर खरीद रहे हैं लोग। और खुशबू एक बीस साल का लड़का है, आज उसकी ना हर अखबार में पहले पन्ने पर तस्वीर है और उसने हाथ में एक ट्रॉफी पकड़ रखा है। उस ट्रॉफी को कहते हैं विंबलडन। लड़के का नाम है अल्कारेज, स्पेन का रहने वाला है। चार घंटे बयालीस मिनट के मुकाबले में उसने मेन सिंगल्स के फाइनल में जोकोविच को हरा दिया है, एक छः सात छः छः एक तीन छः छः चार से। ये मैच वो जीत चुका है। द टाइम्स ऑफ इंडिया ने बहुत विस्तार से इस पे खबर लिखी है। और अब इंडिया जो है फ्रांस में तो यूपीआई डील कर रहा है कि जाइए एफिल टावर स्कैन कीजिए और पैसा दीजिए, कोई यूरो का झंझट नहीं है। अब वही चीज जो है, वही प्लान जो है वो इंडोनेशिया के साथ लागू करना चाह रहा है, उसके साथ बातचीत में है। देखिए कितना पॉजिटिव चीज निकल के आती है। और अगर आप केदारनाथ जा रही हैं खुशबू, या कोई भी लिसनर्स जा रहे हैं, मोबाइल फोन भैया परिसर में अब अलाउ नहीं है। अब जो रील वील बनना था बन गया, अब नहीं बनेगा, ऐसा वहां की अथॉरिटी का कहना है। और उन्होंने ये भी कहा है कि सभ्य कपड़े पहन कर आए। अब सभ्य कपड़े का क्या क्लासिफिकेशन है वो नहीं बताया है। खुशबू, एक खबर ना पाकिस्तान से है, लेकिन वो आपको डॉन अखबार में नहीं मिलेगी, वो आपको भारतीय अखबारों में ही मिलेगी। तो भारतीय अखबारों से शुरुआत करते हुए अपन विदेशी अखबारों पे चलते हैं कि यहाँ पे कौन-कौन सी विदेशी खबरें छपी हैं। टाइम्स ऑफ इंडिया में बताया जा रहा है कि पाकिस्तान में जो माइनॉरिटी कम्युनिटी है, स्पेशली हिंदू, अत्याचार बहुत बढ़ गए हैं वहाँ पे। 48 घंटे में दो जगह हिंदुओं पर अटैक हुआ है। एक जगह तो उनके घर पर अंधाधुंध गोलीबारी की गई है, ठीक है। पुलिस जब तक पहुंची, आरोपी जो थे और जो बदमाश थे मौके से फरार हो गए। कराची में एक माता का मंदिर था, उसको बुलडोजर से गिरा दिया गया। बीबीसी की खबर है कि व्लादिमीर पुतिन, जो कि रूस के राष्ट्रपति हैं, उनका कहना है कि अमेरिका के पास हथियार खत्म हो गए हैं। यूक्रेन ने अगर क्लस्टर बम का इस्तेमाल किया तो जवाब वो भी देंगे। लेकिन एक बात तो कंफर्म है खुशबू की फिलीपींस के ना आ जाने के बाद नेटो में रूस की तो दिक्कतें और बढ़ गई, क्योंकि जिस चीज़ के लिए यूक्रेन से वो लड़ रहे थे कि नेटो उनके बॉर्डर पे आके ना बैठे, वो तो उनके सिर पे आके बैठ गया अब।
और अब आपको बताते हैं आज 17 जुलाई की तारीख को इतिहास में किस लिए याद करते हैं। आज world day for international justice है। उन्नीस में आज ही के दिन 120 से ज़्यादा देशों ने मिलकर इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट की स्थापना की थी। इस कोर्ट को बनाने का मकसद गंभीर अपराधों के मामलों की सुनवाई करना है। आज ही के दिन 1917 में किंग जॉर्ज ने ब्रिटिश राजघराने का नाम सैक्स कोबुर्ग एंड गोथा से बदलकर विंडसर कर दिया था। उन्नीस सौ छियानवे में तमिलनाडु के तत्कालीन मुख्यमंत्री एम करुणानिधि ने मद्रास का नाम बदलकर चेन्नई कर दिया। तो आज का दिन में फ़िलहाल इतना ही। आपसे मुलाकात होगी कल। इस पॉडकास्ट को प्रोड्यूस किया है कुंदन कुमार ने। साउंड मिक्सिंग का जिम्मा था नितिन रावत के पास। ख़ुशबू कुमार के साथ थे आप। नमस्कार।